सहल और वेलकम फ्रेंड्स दोस्तो आज हम जानेंगे टेक्नो पॉप एट वर्सिस इन्फिनिक्स स्मार्ट एट दोस्तो दोनों ही फोन बजेट सेग्मेंट में आते हैं दोनों ही 6,000 से 7,000 के विए तो देखेगे दोनों का पफॉर्मंस लुक्स और दोनों को जाने के कि कौन साब बेश्ट होगा आपको 7,000 के प्राइज में लेने के लिए तो दोस्तो वीडियो को अभी से एक लाइक कर देजिए और बात करते हैं इन्फिनिक्स स्मार्ट एट की जिसमें के आपको मिलता है 50 मेगा पीसल का कैमरा जिसमें आपको मिल जाता है पॉट्रेट मॉड जिस से आप पॉट्रेट फोटो शूट कर सकते हैं फुल एचडी वीडियो भी इन्फिनिक स्मार्ट एट से आप शूट कर सकते हैं इसका लुक काफी आइफॉन की तरह है इसमें बहुत ही कमाल का फीचर है ये मैजिक रिंग जो कि आइफॉन से रिलेटेड है आइफॉन से मिल जूलती जूलती रिंग है जो कि बहुत ही अच्छा फीचर है लुक्स भी काफी अच्छा आ जाता है इसमें आपको मिल जाता है पचास मेका पिक्सल का कैमरा दोस्तों बात करते हैं टेक्नो पॉप एट की जो की स्टाइलिस है ये भी आइफॉन की तरह ही दिखता है और इ स्टाइलिंग काफी कमाल की आठ मेगा पिक्सल का ग्लॉइंग सेल्फी कैमरा है बारा मेगा पिक्सल का डूट कैमरा तो चलिए कर लेते हैं दोनों का शोट कंपेरिजन दोनों की प्राइस जो है छे से साथ हजार के बीच में आपको मिल जाएगी इंफिनिक स्मार्ट एड जो ही मीडियाटेक के लिए जी थरडे सिक्स यूनिसॉक टीस जीरो सिक्स जो है आपको टेक्न में मिल जाता है दोनों की स्क्रीन सेम सेम ही है 6.6 और 6.6 पचास मेगा पिक्सल का इंफिनिक्स में मिलता है 12 मेगा पिक्सल का टेक्नो में मिल जाता है फ्रंट कैमेरा दोनों म 64GB का storage आपको मिल जाएगा दोनों ही phone में सेम सेम ही है बात करते operating system में दोनों ही Android version 13 पर काम करते है Mediatek Helio G36 जो है chipset Infinix में और Unisoc T606 जो है Tecno में है Octa-Core processor दोनों में ही है 4GB की RAM आपको दोनों ही phone में मिल जाती है 4GB की RAM का option भी है और दोस्तो RAM की टाइप है LPDDR4X दोनों में ही सेम है डिस्प्ले टाइप है IPS LCD दोनों में ही IPS LCD डिस्प्ले आपको मिल जाती है Screen size मैंने आपको बताई 6.6 Infinix में है और Tecno में 6.56 है मतलब कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है